इस वीडियो में हम पर्यावरण कक्षा 4 की कार्यपुस्तिका के पाठ 4 Hamara Bhojan इस पाठ की वर्कशीट का हल देखेंगे। सबसे पहला हमारा प्रश्न है इसमें, आपके घर में खाने में क्या-क्या बनता है? तो यहाँ पर आपके खाने में, आपके, आपके घर में खाने में जो भी बनता होगा वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे ये चीज़ें तो आपके घर में बनती ही होंगी, जैसे सब्जी, रोटी, दाल, चावल, पराठा, पूड़ी, कचौड़ी, हलवा, मिठाइयाँ आदि, ये चीज़ें आपके घरों में बनती होंगी, तो ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं। आगे देखते हैं, दूसरा प्रश्न है इसमें, खाना खाने से हमें निम्न में से कौन-कौन सा लाभ होता है, उसके सामने सही का निशान लगाइए। तो यहाँ पर आपको उन कथनों के आगे सही का निशान लगाना है जो सही है, यानी हमें जो खाना खाने के बाद लाभ होता है वो सही है या गलत है, ये देखना है। शरीर को शक्ति मिलती है, ये बात सही है। शरीर स्वस्थ रहता है, सही है। शरीर रोगों से मुक्त रहता है, ये भी सही है। शरीर तरोताज़ा महसूस करता है, ये बात भी सही है। शरीर में बेचैनी होती है, खाना खाने के बाद शरीर में बेचैनी होती है, ये बात गलत है। अगर खाना खाने के बाद आपके शरीर में बेचैनी होती है तो आप निश्चित रूप से बीमार हैं, तो यहाँ पर आप ये गलत का निशान लगा, लगा सकते हैं यहाँ पर। आगे देखिए, शरीर कमज़ोर हो जाता है, खाना खाने के बाद शरीर कमज़ोर नहीं होता है। शरीर में, शरीर को ऊर्जा नहीं मिलती है, ये बात भी गलत है। शरीर में वृद्धि होती है, ये बात सही है। तो यहाँ पर उन कथनों के आगे आपको सही का निशान लगाना है जो सही हैं। आगे देखते हैं, तीसरा प्रश्न है हमारा, भोज्य पदार्थ किसे कहते हैं? तो आपको बताना है भोज्य पदार्थ किसे कहते हैं। तो वे सभी चीज़ें जिनको हम खा सकते हैं और जो हमारे शरीर के लिए किसी न किसी रूप में फ़ायदेमंद हैं, लाभदायक हैं, वो सभी भोज्य पदार्थ कहलाती हैं। वे सभी चीज़ें जिन्हें हम भोजन के रूप में खाते हैं भोज्य पदार्थ कहलाती हैं। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है प्रश्न 4, निम्न में से कौन सा पोषक तत्व का कार्य है? तो ये आपको बताना है कि इनमें से कौन सा पोषक तत्व का कार्य है। शरीर को ऊर्जा प्रदान करना, शरीर को तंदुरुस्त बनाए रखना, शरीर की वृद्धि एवं विकास में मदद करना। तो यहाँ पर तीनों कथन सही हैं, तो आप यहाँ पर सभी 1 2 3, तो इस पर आप निशान लगाएंगे। आगे देखते हैं, अगला प्रश्न है, ये इसी पाठ की अगली वर्कशीट है। इसमें देखिए पहला प्रश्न है, आपके द्वारा खाए जाने वाले भोजन का नाम और वह कहाँ से प्राप्त होता है, ये आपको लिखना है। तो आपके द्वारा खाए जाने वाले भोजन का नाम लिखना है और वो कहाँ से प्राप्त होता है ये लिखना है। देखते हैं इसको, खाए जाने वाले भोजन का नाम, यह खाना किस चीज़ से बनता है, निम्नलिखित में से किस खाद्य पदार्थ से प्राप्त होता है, पौधों से प्राप्त खाद्य पदार्थ या फिर जानवरों से प्राप्त खाद्य पदार्थ। सबसे पहले मान लीजिए आप चावल या रोटी खाते हैं तो ये आपको प्राप्त होते हैं पौधों से प्राप्त होते हैं। चावल या रोटी, रोटी जैसे मान लीजिए आप गेहूं की रोटी खा रहे हैं, बाजरे की या चावल की रोटी खा रहे हैं, तो इसमें पौधे ही सबसे महत्वपूर्ण हैं जिनके माध्यम से आपको ये अनाज प्राप्त हुआ है। तो यहाँ चावल रोटी, मान लीजिए आप चावल खाते हैं या रोटी खाते हैं तो ये कहाँ से प्राप्त हुआ है, पौधों से। और ये किस रूप में प्राप्त हुआ है, अनाज के रूप में प्राप्त हुआ है। आप दाल खाते हैं, दाल पौधों से प्राप्त हुई है, किस रूप में प्राप्त हुई है, दलहन के रूप में। ये दलहन की फसलें हैं, दलहन के रूप में प्राप्त हुई है। इसी तरह से फल, ये पेड़ों से प्राप्त हुआ है। अब फल जो है आपको पेड़ों से प्राप्त हुआ है तो आप इसके आगे यहाँ पर सही का निशान लगा लेंगे, फल या सब्जी। हरी सब्जी आप खाते हैं तो ये पौधों से प्राप्त होती है, तो फल या सब्जी आप यहाँ पर भी सही का निशान लगा लेंगे। इसी तरह से आगे देखते हैं, आपको मान लीजिए दूध या घी प्राप्त होता है, दूध घी कहाँ से प्राप्त होता है, ये जानवरों से। तो यहाँ पर जो ये वाला कॉलम है, दूध घी मक्खन अंडा, ये जंतुओं से प्राप्त होता है, जीवों से प्राप्त होता है, तो यहाँ पर आप इसके नीचे सही का निशान लगाएंगे। इसी तरह से मीट या चिकन, ये आपको जानवरों से भी प्राप्त हो सकता है, पक्षियों का भी मीट खाते हैं लोग, तो ये आप यहाँ इसके सामने भी सही का निशान यहाँ लगाएंगे। अब हम आगे देखते हैं, ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो खाई जाने वाली हैं और किससे प्राप्त होती हैं ये भी हमने देख लिया है। अब इस वर्कशीट में देखते हैं दूसरा प्रश्न, कौन सा खाद्य पदार्थ वनस्पतियों से प्राप्त नहीं होता है। देखिए सूखे मेवे, फल और हरी सब्जियां, ये तीनों के तीनों वनस्पतियों से प्राप्त होती हैं। इनमें जो शहद है, शहद वनस्पतियों से प्राप्त नहीं होता है। तो ये एक तरह से वैसे तो मधुमक्खियां इस शहद का निर्माण करने के लिए फूलों का रस चूसती हैं और वनस्पतियों की इनमें महत्वपूर्ण भूमिका होती है, लेकिन अप्रत्यक्ष रूप से ये हमें वनस्पतियों से प्राप्त नहीं होता है। प्रत्यक्ष रूप से ये हमें वनस्पतियों से प्राप्त नहीं होता है, ये हमें मधुमक्खियों के छत्ते से प्राप्त होता है। आगे देखते हैं, इसी पाठ की अगली वर्कशीट है। पहला प्रश्न है इसमें, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। ऊर्जा देने वाले पोषक तत्वों को क्या कहते हैं? तो उत्तर में आप लिखेंगे, वसा और कार्बोहाइड्रेट शरीर को ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व कहलाते हैं। शरीर को ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व कौन-कौन से होते हैं? वसा और कार्बोहाइड्रेट, जो हमारे चिकने पदार्थ होते हैं, तेलीय पदार्थ होते हैं, जैसे आप घी खाते हैं, तेल खाते हैं, मक्खन खाते हैं, तो इनमें आपको वसा मिलेगी। कार्बोहाइड्रेट जो आपको तुरंत ऊर्जा प्रदान करते हैं, जैसे आपने गुड़ खा लिया है, शक्कर खाई है या शकरकंदी खाई है या मीठी कोई चीज़ खाई है तो उसमें आपको कार्बोहाइड्रेट मिलेगा। तो ये आपके ऊर्जा देने वाले पोषक तत्व इनमें मौजूद होते हैं। आगे देखते हैं, दूसरा प्रश्न है इसमें कार्बोहाइड्रेट के मुख्य स्रोतों के नाम लिखिए। तो आपको यहाँ पर उन स्रोतों के नाम लिखने हैं जिनसे हमें कार्बोहाइड्रेट प्राप्त होता है। जैसे आपका मक्का है, मोटे अनाज हैं, ज्वार है, बाजरा है, गेहूं है, आलू है, चावल है, जड़ों वाली सब्जियां हैं आदि कार्बोहाइड्रेट के स्रोत हैं। तो ये सभी कार्बोहाइड्रेट के स्रोत हैं। आगे देखते हैं हम तीसरे प्रश्न को। इस वर्कशीट में तीसरे प्रश्न को देखते हैं। नितिन को फुटबॉल खेलने के बाद थकान महसूस होती है, उसे निम्न में से कौन सा आहार लेना चाहिए जिससे उसे जल्दी से ऊर्जा मिल सके? तो ये बताना है कि उसे कौन सा आहार लेना चाहिए। तो उसे चीनी, पनीर, घी इनमें से क्या लेना चाहिए या बादाम लेना चाहिए। तो अगर उसे तुरंत ऊर्जा चाहिए तो ऊर्जा देने वाले हमारे पास खाद्य पदार्थ होते हैं। यहाँ चीनी भी है, जैसे चीनी होती है, चीनी हो गया है, गुड़ हो गया है, शक्कर हो गई है, ये चीज़ें खाने से भी ऊर्जा तुरंत मिलती है। तो जो बादाम होता है, बादाम में वसा रहती है, चीनी है ये मीठी होती है, इसमें कार्बोहाइड्रेट रहता है। तो अगर तुरंत एनर्जी चाहिए तो मीठी चीज़ खाइए। और बादाम जो होता है इसमें वसा होती है। वसा का अगर हम एक एक आपको मोटी मोटी सी बात बताते हैं, वसा मान लीजिए उसका एक अणु अगर आप लेते हैं, वसा का एक ग्राम लेते हैं, यूँ समझ लीजिए एक ग्राम वसा है और एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट है, तो एक ग्राम वसा में बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट की तुलना में। तो ज़्यादा एनर्जी तो होती है वसा में, कार्बोहाइड्रेट में तुरंत एनर्जी देने की क्षमता होती है। तो वो मीठी चीज़ खा सकता है, उसे निम्न में से कौन सा आहार लेना चाहिए जिससे उसे जल्दी से ऊर्जा मिल सके, उसे चीनी लेनी चाहिए। आगे देखते हैं, कोष्टक में दिए गए वसायुक्त खाद्य पदार्थों को वर्गीकृत करके तालिका में लिखिए। यहाँ पर आपको तालिका में लिखना है। अब यहाँ आपको दो तरह के खाद्य पदार्थ दिए हैं, एक तो वो हैं जो वनस्पतियों से प्राप्त होने वाले वसा पदार्थ हैं और दूसरे वो हैं जो जंतुओं से प्राप्त होने वाले वसा पदार्थ हैं। वनस्पतियों यानी पेड़ पौधों से प्राप्त होने वाले हैं, जैसे सोयाबीन है, तेल है, सूखे मेवे हैं। सूखे मेवे में जैसे आपके बादाम आ जाएंगे, अखरोट आ जाएंगे, काजू हैं, इस तरह से। नारियल है, मूंगफली, सूरजमुखी, सरसों, ये वनस्पतियों से प्राप्त होने वाले वसा पदार्थ हैं। वसा पदार्थ मतलब एक तरह से चिकने तैलीय पदार्थ हैं। इधर देखिए, जंतुओं से प्राप्त होने वाले दूध है, पनीर है, मांस है, घी है, ये आपके जंतुओं से प्राप्त होने वाले वसा पदार्थ हैं।